हेलो मेरी Negi & Family, कैसे हो? आपके Negi भाई को पता है आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे, मस्त होंगे। तो मैं हूं अविनाश Negi,
और मैं हूँ rashi Negi.
आपका नाम? <laughs> ये हमारा बेटा रुद्रांग और ये हमारी बेटी देवांशी, जो बस दो महीने की होने वाली है नवंबर 26 को। तो आज का वीडियो हमारा बहुत ही डिफरेंट होने वाला है,
बहुत ज़्यादा डिफरेंट,
बहुत ज़्यादा डिफरेंट। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि आजकल जो छोटे बच्चे होते हैं वो मोबाइल फ़ोन का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, इंटरनेट का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, क्योंकि उनकी जो ऑनलाइन क्लासेस होती है, स्कूल का होमवर्क होता है, सब कुछ ऑनलाइन होता है। तो हम लोग मना भी नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते ना?
मना भी नहीं कर सकते। नहीं,
और बच्चे जो मोबाइल फ़ोन का यूज़ करते हैं, छोटे बच्चों को पता नहीं होता कि क्या उनके लिए सही है क्या गलत है, ये बच्चों को नहीं पता होता। इंटरनेट का उनके पास फुल एक्सेस होता है। बच्चे गलत आदतों में पड़ सकते हैं जो उनके फ्यूचर को गलत राह पर ले जा सकता है। तो एज अ पेरेंट्स हमारा फर्ज बनता है कि हम अपने बच्चों की एक्टिविटी जो भी वो फ़ोन पे करते हैं उसको देखें, उस पर कंट्रोल करें, क्योंकि बच्चे नादान होते हैं। तो इसी के ऊपर ये वीडियो हम बना रहे हैं।
बना रहे हैं।
तो हम बात करते हैं एक ऐसी एप्लीकेशन जिसका नाम है FamiSafe, जो Wondershare ने बनाई है, जो बहुत ही बढ़िया ब्रांड है। इस एप्लीकेशन की हेल्प से आप अपने बच्चे की मोबाइल की एक्टिविटी को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ तक कि आप, आप अपने बच्चे की जो लोकेशन है, जैसे आपका बच्चा अगर कहीं दूर जाता है पढ़ने के लिए, ट्यूशंस, ट्यूशंस के लिए, तो आप अपने बच्चे की लोकेशन ट्रैक कर सकते हो। तो है ना बढ़िया बात है, बहुत ही बढ़िया बात है।
बहुत ही अच्छी बात है।
और FamiSafe जो एप्लीकेशन है उसकी हेल्प से आप अपने बच्चे को गलत कंटेंट से दूर रख सकते हो, जैसे कि, अम, अडल्ट, अ, कंटेंट होता है, वायलेंस होता है, क्राइम होता है, पोर्नोग्राफी होती है, गालियाँ, है ना, जो भी गलत, अ, कंटेंट होता है इंटरनेट पे जो बच्चों की सेहत और उनके माइंड के लिए सही नहीं है, आप रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो, आप ब्लॉक कर सकते हो उसको इस एप्लीकेशन के थ्रू। तो कमाल की चीज़ है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा rashi,
हाँ, जो ये FamiSafe ऐप है इसमें एक फीचर है जियो फेंस, जिसकी हेल्प से हम अपने बच्चे की लोकेशन सेट कर सकते हैं, ताकि जब हमारा बच्चा लोकेशन में रहे तो हमको नोटिफिकेशन आ जाए, अगर लोकेशन से बाहर आए तो भी हमें नोटिफिकेशन आ जाए।
बहुत ही बढ़िया ये फीचर है जियो फेंस का। FamiSafe में हम अपने बच्चे की लाइव लोकेशन को ट्रैक कर सकते हैं कि हमारा बच्चा अभी कहाँ पर है, उसके फ़ोन पे कितनी परसेंट बैटरी है। तो बढ़िया बात है, क्यों?
हाँ,
तो चलो देखते हैं FamiSafe काम कैसे करता है, इसको इंस्टॉल करके देखते हैं। और प्लीज़ आप लोग भी ज़रूर इंस्टॉल करना इस एप्लीकेशन को। एज अ पेरेंट हमारा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि बच्चों का फ्यूचर सही रहे और वो जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं मोबाइल में ये हमको पता रहे, ताकि हम उनका फ्यूचर सेव कर सकें। तो चलो शुरू करते हैं FamiSafe. शुरू करें? बोलो शुरू करते हैं, चलो शुरू करते हैं। FamiSafe काम कैसे करता है, चलो।
तो दोस्तों शुरू करते हैं। अभी मेरे पास दो फ़ोन है, एक मेरे बच्चे का, एक मेरा, मतलब पेरेंट्स का। क्योंकि ये दोनों एंड्रॉयड फ़ोन है तो मुझे FamiSafe application को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना होगा। अगर आपके पास आईफोन है तो आपको ऐप स्टोर से FamiSafe इंस्टॉल करना होगा। तो शुरू करते हैं। तो आपको यहाँ पर सर्च पर FamiSafe लिखना है और सिंपल इंस्टॉल करना है। सेम यही चीज़ आपको अपने बच्चे के फ़ोन पे भी इंस्टॉल करना है। बहुत ही सिंपल है ये चीज़। तो मैंने अब अपने फ़ोन पे FamiSafe को ऑन किया। आपको ये स्क्रीन दिखेगी, आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दिखेगी, आपको बस स्किप करना है या स्टार्ट करना है। नेक्स्ट स्क्रीन आपको ये वाली आएगी, क्योंकि मैं पेरेंट हूँ तो पेरेंट पे क्लिक करूँगा। अगर बच्चे के लिए बनाता तो किड पे क्लिक करता, तो पेरेंट पे क्लिक करता हूँ। आपको साइन अप करना होगा, ईमेल, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड, आपका अकाउंट बन जाएगा। साइन अप होने के बाद आपको प्राइसिंग लिस्ट दिख जाएगी और आप, आपको सबसे पहले थ्री डे फ्री ट्रायल पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को चलाना है। यहाँ पर मुझे पेयरिंग कोड मिला है, जो मुझे अपने बच्चे के फ़ोन पे जो FamiSafe है वहाँ पर मुझे इस कोड को डालना है ताकि ये कनेक्ट हो जाए। तो यहाँ पर स्किप करता हूँ पहले। ये बच्चे का फ़ोन है इसलिए मैं किड पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर पेयरिंग कोड को डाल देता हूँ। बच्चे के फ़ोन पे आपको अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है, पेयरिंग कोड से काम चल जाएगा। बच्चे का आपको नाम डालना है, मैं यहाँ पर रुद्रांश डाल रहा हूँ और बच्चे की एज वैसे रुद्रांश थ्री प्लस ईयर का है, बट मैं फॉर एग्जांपल के लिए उसकी एज सेवन यहाँ पर सेट कर रहा हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। अब आपको बच्चे के फ़ोन पे कुछ चीज़ें एक्टिवेट करनी होंगी जो यहाँ पर FamiSafe आपको इंस्ट्रक्शन के साथ बता देगा। ईजिली आपको स्टेप बाय स्टेप अनेबल करना है। ये देखिए यहाँ पर display popup windows while running in the background, मैं इसको एक्सेप्ट कर रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ पर मोर डाउनलोड सर्विसेज, मैं FamiSafe एक्सेसिबिलिटी को ऑन कर देता हूँ। बैक, यहाँ पर फिर अनेबल पे क्लिक करेंगे हम लोग और यहाँ पर ये भी ऑन, इनेबल। आप इंस्ट्रक्शंस देख सकते हो कि क्या चीज़ आपको ऑन करनी है। तो यहाँ पर FamiSafe लिखा हुआ था तो मैं इसको ऑन कर देता हूँ। तो बहुत सिंपल है ये। फिर अनेबल, आपको ये स्टेप फॉलो करना है एक के बाद एक। मैंने यहाँ पर भी अलाउ कर दिया है। यहाँ पर आपको कुछ वार्निंग आएगी, आपको ये एक्सेप्ट करनी है।
Access location
इनेबल, ये लोकेशन भी आपको ऑन करना है।
okay enable में।
और ये रहा आपका बैटरी सर्वर। कुछ चीज़ें यहाँ पर आ रही हैं, आपको बस <laughs> ऑन करनी है और आपका ये कंप्लीट हो जाता है। अलाउ कर दीजिए आप, allow all the time, yes allow, फिर से अलाउ। ये दो पॉपअप आ चुके हैं, एक मेरे फ़ोन पे, एक मेरे बच्चे के फ़ोन पे। In order to keep the app not to be stop please allow ignore battery optimization. मैंने ये ओके कर दिया, अलाउ कर दिया। ये मेरे बच्चे के फ़ोन पे सब कुछ इंस्टॉल कंप्लीट हो चुका है। मैं इसको साइड में रख देता हूँ। अब आता हूँ मैं अपने फ़ोन पे, मतलब पेरेंट के फ़ोन पे। यहाँ पर मुझे एक पिन जनरेट करना है। ये ऐसा पिन है, जब भी मेरा बच्चा एप्लीकेशन को डिलीट करने की कोशिश करेगा तो वो पिन उसको डालना होगा।
पिन जनरेट करने के बाद मुझे यहाँ पर एक screen time दिख रहा है। यहाँ पर दो मिनट मेरे बच्चे ने फ़ोन को यूज़ किया है, ये एप्लीकेशन यूज करी है, तो मुझे सारी की सारी रिपोर्ट यहाँ पर दिख रही है। एक्टिविटी रिपोर्ट में अगर मैं जाता हूँ तो मेरे बच्चे ने ये एप्लीकेशंस को यूज किया है, कितनी देर तक किया है, यूट्यूब पे कौन सा वीडियो देखा है, सब मुझे दिख जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो मेरे बच्चे ने ये वाला यूट्यूब पर ये वाला वीडियो देखा है और नौ बज के दस मिनट पर देखा था। तो है ना कमाल की चीज़। बैक आता हूँ, ये आज की एक्टिविटी रिपोर्ट है। अगर मैं screen time पे जाता हूँ तो मुझे आज की सेवन डेज़ की, फिफ्टीन डेज़ की, थर्टी डेज़ की सारी रिपोर्ट दिख सकती है। आज मेरे बच्चे ने पाँच मिनट यूज़ किया था फ़ोन। अगर मैं चाहूँ तो ये screen time को ब्लॉक भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं सेट टाइम कर सकता हूँ। तो यहाँ पर अगर मुझे लगता है मेरा बच्चा व्हाट्सअप बहुत ज़्यादा यूज़ करता है तो मैं व्हाट्सअप को ब्लॉक कर सकता हूँ। तो अब मेरा बच्चा व्हाट्सअप यूज नहीं कर पाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। देखिए यहाँ पर उसको रिक्वेस्ट मांगनी पड़ेगी, मैंने रिक्वेस्ट सेंड कर दी। ऐसे ही मैं बाकी के एप्लीकेशन भी लॉक और अनलॉक कर सकता हूँ। अब आते हैं वेब फिल्टर पर। तो यहाँ पर आप अपने बच्चे के मोबाइल इंटरनेट यूजेस पर रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हो, जो चीज़ें आपको लगता है आपके बच्चे के माइंड और हेल्थ के लिए सही नहीं है, जैसे violence, adult, drugs, weapons, crime and death. तो ये सब चीज़ें बिल्कुल भी बच्चों के लिए सही नहीं होती है। तो यहाँ पर आप इन सबको लॉक कर सकते हो, तो बच्चा ये चीज़ें सर्च नहीं कर पाएगा। और यहाँ पर आप देखोगे नीचे भी एक लिस्ट है, तो आप इन चीज़ों को भी लॉक अनलॉक कर सकते हो, बट मुझे लगता है ये चीज़ें हार्मफुल नहीं है। यूट्यूब ऐप कंट्रोल, आपके बच्चे ने जो भी वीडियोस देखे होंगे वो यहाँ पर दिख जाएंगे। उसके अंदर पोटेंशियल इश्यूज़ कौन-कौन से हैं आपको दिख जाएंगे। अगर आपको लगता है कि वीडियोस आपके बच्चे के माइंड के लिए, हेल्थ के लिए सही नहीं है, तो आप ब्लॉक चैनल को भी और वीडियो को भी कर सकते हो। लोकेशन सेक्शन पे ये रियल टाइम लोकेशन है, जहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका बच्चा कहाँ पर है, उसके फ़ोन पे कितनी बैटरी है। ये ये फीचर मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया है। मैं अपने बच्चे की लोकेशन को ट्रैक कर सकता हूँ। मुझे लगता है अगर कि उसके फ़ोन पे कम बैटरी है तो मैं उसको कॉल कर सकता हूँ। लोकेशन सेक्शन में जियो फेंस नाम से एक फ़ीचर है जो कि बहुत ही शानदार फीचर है। आप यहाँ पर लोकेशन एंटर कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। जब भी आपका बच्चा उस लोकेशन में जाएगा आएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैं एक लोकेशन का नाम टाइप कर रहा हूँ, ये लोकेशन है और यहाँ पर मैं उस लोकेशन का जो रेडियस है वो कम ज़्यादा कर सकता हूँ। जब भी मेरा बच्चा इस लोकेशन के अंदर एंटर करेगा मुझे नोटिफिकेशन आ जाएगी, और जब भी बाहर जाएगा तब भी मुझे नोटिफिकेशन आ जाएगी। अगर आपके बच्चे के फ़ोन पे कुछ एक्सप्लिसिट कंटेंट है या सस्पिशियस फ़ोटो है जो उसके लिए सही नहीं है तो आप उसको कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर एक Driving Report नाम से एक फ़ीचर है, आप इसको इनेबल कर सकते हो। अभी रुद्रांश के पास कोई भी कार बाइक नहीं है तो <laughs> मैं बस अनेबल करके इसको छोड़ देता हूँ।
यहाँ पर अगर मैं नोटिफिकेशन में जाता हूँ तो यहाँ पर मुझे सारी नोटिफिकेशन मिल गई है कि रुद्रांश ने कब एंटर किया था डांस क्लास और रुद्रांश ने मुझे रिक्वेस्ट भेजी है व्हाट्सएप यूज़ करने की। तो यहाँ पर आपको सारी नोटिफिकेशन दिख जाएगी। मैं अपने बच्चे की रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट भी कर सकता हूँ और रिफ्यूज़ भी कर सकता हूँ। आप इस एप्लीकेशन को तीन दिन फ्री ट्रायल यूज़ करने के बाद ख़रीद भी सकते हो। अगर आपको एडवांस फीचर चाहिए तो यहाँ पर एनुअली, क्वार्टरली और मंथली आपको प्राइसिंग लिस्ट दिख जाएंगी।
लो बच्चों, अब तुम्हें फ़ोन के वक्त फ़ोन यूज़ करना है और पढ़ाई के वक्त पढ़ाई यूज़ करनी है, ठीक है? क्योंकि मैंने इसमें FamiSafe ऐप इंस्टॉल कर दिया है।
अगर मामा, अगर हम ये FamiSafe ऐप को डिलीट कर दे तो क्या होगा?
हाँ, अगर हम इस FamiSafe को अनइंस्टॉल कर दे तो?
तो करके देखना जरा अनइंस्टॉल, ये है ना, है ना, इसको चलो अनइंस्टॉल करो। क्या हुआ?
ओके करना है,
पासवर्ड डालना है।
क्या पूछ रहा है वो?
पासवर्ड।
क्या पूछ रहा है वो?
पासवर्ड।
तो कैसे करोगे अनइंस्टॉल?
अब तो पढ़ाई करनी पड़ेगी, कोई और चारा नहीं है।
यस, क्या करना पड़ेगा?
पढ़ाई।
हाँ, तो पढ़ाई के वक्त
चारा
पढ़ाई।
पढ़ाई, ओके।
ये एप्लीकेशन बहुत अच्छी है। अब हमारा दिमाग सिर्फ पढ़ाई पर रहेगा
अच्छा,
अगर हम कुछ और खे, खेलेंगे या फिर यूट्यूब में देखेंगे तो मम्मी पापा को पता चल जाएगा।
हाँ।
और फिर हमारी कुटाई होगी।
इसीलिए अब इसीलिए अब पढ़ाई करनी पड़ेगी।
<laughs>
पढ़ाई के वक्त, पढ़ाई के
हाँ, तो मतलब पढ़ाई के वक्त पढ़ाई वाली एप्लीकेशन, लेकिन यूज करना है, लेकिन हिसाब से और तरीके से, लिमिट से, है ना।
खेलने के वक्त पे खेलना
हाँ, खेलने के वक्त पे खेलना है, यूट्यूब के वक्त यूट्यूब देखना है और पढ़ाई के वक्त पढ़ाई करनी है।
पढ़ाई
तो कैसी लगी एप्लीकेशन?
बहुत अच्छी,
तो FamiSafe कैसी लगी?
और नेक अच्छी।
बहुत अच्छा।
हाँ <laughs> अच्छा आ, कर रही है। हाँ जी, तो कैसी लगी आपको एप्लीकेशन? हमें तो बहुत ही अच्छी लगी। और as a parents, as a daddy, mummy, हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने बच्चे की एक्टिविटी को कंट्रोल करें, उनको देखें कि बच्चा मोबाइल में क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, क्योंकि छोटे बच्चों का फ्यूचर मम्मी पापा के हाथ में होता है। क्यों rashi?
हाँ हाँ
होता है ना। और अगर बच्चा छोटे में बिगड़ जाता है तो फिर बड़े में उसे कंट्रोल करना कभी-कभी इम्पॉसिबल हो जाता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमने बहुत ही प्यार से आप, आप लोगों के लिए बनाया है और मैं ये फर्स्ट टाइम है जो किसी एप्लीकेशन के बारे में मैं अपने ब्लॉगिंग चैनल पर आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ और मुझे बहुत खुशी हो रही है और हमें इस तरीके की एप्लीकेशन, अ, के बारे में आपको बताने का मौका मिला। तो thank you so much. Rashi, तुम बोलना चाहोगी कुछ इस एप्लीकेशन के बारे में?
हाँ, ये बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है और हम लोग भी यूज़ कर रहे हैं अभी।
हम्म, बिल्कुल। और आप फ्री थ्री डेज ट्रायल है, आप यूज करिए और बच्चे के फ़ोन पे भी इसको इंस्टॉल करिए। बस आपको अपने फ़ोन पे अकाउंट बनाना, अपना बच्चे के फ़ोन पे अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल से कुछ स्टेप्स होंगे जो हमने आप लोगों को बताई दी, आप फॉलो करिए और यूज़ करके देखिए।
क्यों? और बच्चा डिलीट भी नहीं कर पाएगा इस एप्लीकेशन को।
हाँ।
हाँ उसको पासवर्ड की ज़रूरत होगी। अगर बच्चा डिलीट कर देगा तो?
नहीं कर पाएगा क्योंकि वो पिन माँगता है।
ये <laughs> तो थैंक यू गाइस अपना ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए और हमारा प्यार, आशीर्वाद हमेशा आपके साथ है।
बाय।
बाय सब्सक्राइब कर देना अगर करानी होगा तो। खचक से दबा देना लाल रंग का बटन। सब्सक्राइब लिखा होगा उस पर bye Bye bye.
Bye bye.